हेलो फ्रेंड्स, आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो। कोविड 19 की वजह से काफ़ी सारे रिलीफ दिए गए हैं टैक्स पेयर्स को। उनमें से एक इम्पोर्टेंट रिलीफ जो दिया गया है कि फरवरी टू अगस्त आपको रूल 36 सब रूल 4 नहीं फॉलो करना है, यानी कि आप अपना 100 परसेंट आई क्लेम कर सकते हैं, भले ही वो G S T R two A में रिफ्लेक्ट ना हो रहा हो। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे सितंबर मंथ में जब हम अपनी G S T R three B file करने बैठेंगे तो किस तरीके से हमारी कैलकुलेशन रहेगी, विद EXAMPLES हम इन्हें समझेंगे। साथ ही साथ इस रिस्ट्रिक्शन को हटाने के बाद जो कन्फ्यूजन क्रिएट हुई है वो भी हम इस वीडियो में क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो जुड़े रहना है आपको वीडियो के साथ। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिलते रहे। कोरोना रिलीफ जो दिया गया है यहाँ पे वो दिया गया है एक नोटिफिकेशन नंबर 30 बाई 2020 आई थी, जिस नोटिफिकेशन के वर्डिंग्स मैं आपके लिए एक बार रीड कर रही हूँ, उसके बाद आ, सारी चीज़ें हम ध्यान से समझेंगे। Provided that the said condition shall apply cumulatively for the period February to August 2020 and the return in 3B for the tax period September shall be furnished with cumulative adjustment of ITC for the said period in accordance with the condition above. तो यहाँ पे कहा गया है कि फरवरी से अगस्त तक ये जो कंडीशन इम्पोज की गई है रूल 36 सब रूल 4 की, ये आपको फॉलो नहीं करनी है। अगर आप चाहें तो आप 100% क्रेडिट भी ले सकते हैं, लेकिन सितंबर की थ्री भी जब आप फाइल करेंगे तो आप क्यूमुलेटिव एडजस्टमेंट के साथ उसे फाइल करेंगे। तो ये सिंपल वर्डिंग्स में मैंने आपको यहाँ पे समझाया है। रूल 36 सब रूल 4 का जो फर्स्ट कंफ्यूजन माइंड में क्रिएट होता है वो ये होता है कि क्या ये जो रूल है ये स्क्रैप कर दिया गया है या इस रूल को डेफर किया गया है। तो इससे क्लियर कर रही हूँ मैं कि ये जो रूल है रूल 36 सब रूल 4, पहले तो ये रूल क्या है, ये रूल ये है कि आपका जितना भी आईटीसी आपकी टू ए में रिफ्लेक्ट हो रहा है उसका तो 100% आईटीसी आप क्लेम कर सकते हैं, एलिजिबल आईटीसी, और जो इनवॉइसेज आपके टू ए में रिफ्लेक्ट नहीं हो रहे हैं उनके लिए आप के ऊपर एक रिस्ट्रिक्शन लगाई गई है। और वो रिस्ट्रिक्शन क्या है कि उन इनवॉइसेस के अगेंस्ट आप सिर्फ और सिर्फ क्या आईटीसी क्लेम कर सकते हैं, जो रिफ्लेक्ट हो रहे हैं उनका 10% ही, मैक्सिमम इतना ही आप जो है क्लेम कर पाएंगे, यानी कि एलिजिबल आईटीसी का 110% ही आप क्लेम कर पाएंगे। पहले ये 20% था, बाद में जनवरी से इसको 10% कर दिया गया है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि रूल 36 सब रूल 4 को स्क्रैप नहीं किया गया है, इंस्टेड इसे डेफर कर दिया गया है, यानी कि फरवरी से अगस्त तक आपको ये रूल फॉलो नहीं करना है। आप चाहें तो 100% आईटीसी क्लेम कर सकते हैं, लेकिन सितंबर में आपको ये रूल जो है फरवरी से फरवरी मंथ से आपको ये फॉलो करना होगा। सितंबर की जब थ्री बी आप फाइल करने बैठेंगे तो आपको जो एडजस्टमेंट करनी होंगी वो एडजस्टमेंट आपको फरवरी टू सितंबर के बेसिस पर करनी होंगी, यानी कि फरवरी मंथ से आपका ये रूल जो है स्टार्ट हो जाएगा।
अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि अगर मान लीजिए आपने एक्सेस आईटीसी क्लेम कर लिया, यानी कि आपने 100 परसेंट आप आईटीसी क्लेम करते चले गए हैं, लेकिन जब आप सितंबर मंथ की जीएसटीआर वन फाइल करने बैठे तो आपने देखा कि आपके जो इन्वॉइसेस हैं, फॉर एग्जांपल मार्च के इन्वॉइसेस हैं, अप्रैल के इन्वॉइसेस हैं, वो अभी रिफ्लेक्ट नहीं हो रहे हैं, लेकिन आप उनका 100 परसेंट आईटीसी क्लेम कर चुके हैं, तो ऐसे केस में आपको वो एक्सेस आईटीसी रिवर्स करना होगा। तो क्या उस एक्सेस आईटीसी पे आपको कोई इंटरेस्ट पे करना है? तो कोई इंटरेस्ट आपको पे नहीं करना है, कोई इंटरेस्ट आपके ऊपर लेविएबल नहीं है। आपको नॉर्मली वो जो आईटीसी आप एक्सेस क्लेम कर चुके हैं वो आईटीसी आपको सितंबर में आके रिवर्स कर देना है। अब इसे हम कुछ एग्जांपल्स के थ्रू समझेंगे कि किस तरीके से जब आप अपनी सितंबर मंथ की थ्री बी फाइल करेंगे तो किस तरीके से आपको जो है उसमें एडजस्टमेंट करनी होगी। तो इस एग्जांपल में आप देख पा रहे हैं फरवरी टू सितंबर हमने एक डेटा ले लिया है। फरवरी में मान लीजिए आपके टेन लाख का आईटीसी है, मार्च में सेवन लाख का, अप्रैल में फाइव लाख का, मई में एट लाख का। तो इस तरीके से आपको जो है फरवरी टू अगस्त अगर ये रूल फॉलो नहीं करना था तो हम इस एग्जांपल में मान करके चल रहे हैं आप हंड्रेड परसेंट अपना आईटीसी क्लेम करते चले गए। तो टेन सेवन फाइव अप्रैल के लिए, मई के लिए आठ, जून के लिए सात, इस तरीके से अगस्त तक आपने फिफ्टी फोर लाख का आपका आईटीसी जो है बन रहा था, उतना ही आईटीसी आपने हंड्रेड परसेंट क्लेम भी कर लिया। अब बात आती है सितंबर मंथ की। जब आप अपनी सितंबर मंथ की थ्री बी फाइल करने के लिए बैठे, यानी कि 11 अक्टूबर 2020 को जब आप अपनी सितंबर मंथ की थ्री बी फाइल करने बैठे तो आपने देखा कि आपकी G S T R one में जो रिफ्लेक्ट हो रहा है आईटीसी, जो इनवॉइसेस रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, 270 इनवॉइसेस रिफ्लेक्ट हो रहे हैं जिनका आईटीसी बन रहा है 58 लाख। तो यहाँ पे आप जब अपनी थ्री बी फाइल करोगे तो पहली चीज़ आप क्या चेक करोगे कि G S T R one में आपका कितना I T C reflect हो रहा है, यानी कि 58 लाख आपका I T C reflect हो रहा है आपकी G S T R one में। अब इस एग्जाम्पल में 58 लाख का आपका GST जो है आईटीसी रिफ्लेक्ट हो रहा है, तो यहाँ पे आप कितना आईटीसी क्लेम कर सकते हो? जितना आपका आईटीसी रिफ्लेक्ट हो रहा है 100 परसेंट आप आईटीसी क्लेम कर लोगे 58 लाख प्लस जो आईटीसी आपका रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है उनके अगेंस्ट आप क्या करोगे, 10 percent of 58 lakhs maximum आप इतना क्लेम कर सकते हैं, जो कि आपका निकल करके आ रहा है 63.80 लाख। अगर इस, इस को आप देखें इस एग्जांपल में तो 63.80 लाख जो है ये फिगर निकल करके आ रही है, यानी कि तिरसठ लाख आईटीसी आप जो है क्लेम कर सकते हैं।
लेकिन अगर आप एग्जाम्पल में देखें तो सितंबर महीने का जो हमारा आईटीसी है वो है आठ लाख। अगर मैं उस फिफ्टी फोर में ये आठ लाख ऐड करती हूँ तो मेरा कितना आईटीसी निकल करके आ रहा है? बासठ लाख। और आप क्लेम कितना कर सकते हैं? सिक्सटी थ्री लाख। तो बासठ लाख मेरा आईटीसी बन रहा है, सिक्सटी थ्री लाख तक का मैं क्लेम कर सकती हूँ। तो बहुत ही ईजिली मैं अपना सितंबर का भी हंड्रेड परसेंट आईटीसी यहाँ पे क्लेम कर पाऊँगी, एट लाख। तो ये तो था फर्स्ट एग्जाम्पल। अब हम बात करते हैं सेकंड एग्जाम्पल की। मान लीजिए मेरी जी एस टी आर जो वन है उसमें रिफ्लेक्ट हो रहा है फिफ्टी फोर लाख का आईटीसी। अब मेरी G S T R one में सेकंड एग्जांपल में अगर मैं बात करूँ तो फिफ्टी फोर लाख का आईटीसी अगर मेरी G S T R one में शो हो रहा है तो ऐसे केस में मैं कितना आईटीसी अपनी थ्री बी में क्लेम कर पाऊँगी? फिफ्टी फोर लाख जो मेरी G S T R one में रिफ्लेक्ट हो रहा है वो तो टोटल ही अपना आईटीसी में क्लेम कर पाऊँगी। उसके साथ साथ वन हंड्रेड जो टेन परसेंट है वो एक्स्ट्रा मैं क्लेम कर पाऊँगी उन इनवॉइसेस का जो रिफ्लेक्ट नहीं हो रहे हैं, यानी कि फिफ्टी फोर का मैं टेन परसेंट और करूँ तो fifty nine point four zero मेरी फिगर निकल करके आ रही है। तो fifty nine point four zero मैं जो है I T C three B में क्लेम कर सकती हूँ। I hope ये एग्जांपल आपको समझ आ रहा हो कि फिफ्टी फोर लाख तो मेरा रिफ्लेक्ट हो रहा है, वो तो मैं हंड्रेड परसेंट क्लेम कर लूँगी और ten percent of fifty four lakh भी मैं क्लेम कर सकती हूँ as per rule thirty six sub rule four उन इनवॉइसेस के अगेंस्ट जो रिफ्लेक्ट नहीं हो रहे हैं। तो fifty nine point four zero lakh मैं यहाँ पे आईटीसी क्लेम कर सकती हूँ। तो अगस्त तक ऑलरेडी मैं फिफ्टी फोर लाख क्लेम कर चुकी हूँ, जबकि मैक्सिमम मैं क्लेम कर सकती हूँ fifty nine point four zero lakh, तो बचा कितना फाइव पॉइंट फोर ज़ीरो लाख। तो जो सितंबर महीने में मेरा आईटीसी आठ लाख बन रहा है, मैं वो आईटीसी आठ लाख नहीं क्लेम कर सकती, मैं बचा हुआ आईटीसी ही क्लेम कर सकती हूँ जो कि निकल करके आ रहा है five point four zero lakh. Now next example की अगर बात करें, मान लीजिए G S T R one में मेरा आईटीसी निकल करके आ रहा है फोर्टी फाइव लाख, तो यहाँ पे मैं मैक्सिमम आईटीसी कितना क्लेम कर पाऊँगी? मैक्सिमम आईटीसी फोर्टी फाइव लाख जो कि मेरा निकल करके आ रहा है वो तो हंड्रेड परसेंट, साथ ही इसका टेन परसेंट और यानी कि forty nine point five zero lakh जो है मैं अपना सितंबर तक क्लेम कर सकती हूँ। अब यहाँ पे बहुत ध्यान देने की बात यह है कि फोर्टी नाइन लाख मैं सितंबर तक क्लेम कर सकती हूँ, लेकिन मैं तो अगस्त तक ऑलरेडी फिफ्टी फोर लाख क्लेम कर चुकी हूँ। तो ऐसे केस में मुझे क्या करना होगा? ऐसे केस में जो साढ़े चार लाख का एक्स्ट्रा आईटीसी मैं क्लेम कर चुकी हूँ अगस्त तक, वो मुझे रिवर्स करना होगा अपनी सितंबर की G S T R three B में। तो यहाँ पे ये तीन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट केसेस हैं वो आपको ध्यान रखने हैं जब आप अपनी सितंबर की G S T R three B file करें। तो ये था बहुत ही इंपॉर्टेंट जो केसेस मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं। तो यहाँ पे आपको जो चीज़ माइंड में रखनी है अभी एट प्रेजेंट वो ये रखनी है कि आप अपने सप्लायर का चेक रखें कि वो आपकी अपनी G S T R one जो है वो रेगुलरली फाइल करे, ताकि सितंबर में आगे आपको जो है इस तरीके की दिक्कत ना आए। जो हमें पॉइंट नंबर यहाँ पे बताई गई है।
कि आपको अपने सप्लायर के साथ रेगुलर ये रखना होगा कि वो अपनी G S T R three B को जो है रेगुलरली फ़ाइल करे, ताकि उसका आपकी जो G S T R one है उसमें वो इनवॉइसेस रिफ्लेक्ट करें और सितंबर की जब आप G S T R three B अपनी फ़ाइल करें तो आपके जो इनवॉइसेस हैं वो मिसिंग ना हो, आपके पूरे के पूरे जो इनवॉइसेस हैं वो रिफ्लेक्ट करें। तो ये थे कुछ इम्पोर्टेंट बातें जो मैंने आपके साथ इस वीडियो में की है शेयर। आई होप ये आप वीडियो हो आपके लिए रेलिवेंट। बाकी लोगों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिएगा क्योंकि लॉकडाउन के चलते ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपडेटेड रहें। Thank you for watching.